ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सबको जय यीशु। आज माता कलीसिया संत थॉमस का त्योहार बड़े धूमधाम से मना रही है। संत थॉमस यीशु के 12 शिष्यों में से एक हैं। वे सबसे पहले दक्षिण भारत के कोडलोंगोर में आए और लोगों को जगह जगह पर जाकर सुसमाचार सुनाने लगे और विभिन्न जगहों पर गिरजाघरों की स्थापना की और धीरे धीरे हमारे भारत में सुसमाचार कोने कोने में फैलने लगा। आज जब हम संत थॉमस के बारे में मनन चिंतन करते हैं तो हमें एक ही चीज़ देखने को मिलता है, वो है उसका विश्वास। उसका विश्वास पुनर्जीवित प्रभु ख्रिस्त में। संत योहन के पवित्र सुसमाचार में अध्याय 20 पद संख्याएं 24 से 29 में हम सुनते हैं, जब शिष्यों ने थॉमस से कहा कि हमने प्रभु को देखा है, तब उसने उत्तर दिया, जब तक मैं उनके हाथों के कीलों के निशान ना देख लूं, कीलों की जगह पर अपनी अंगुली ना रख दूं और उनके बगल में अपना हाथ ना डाल दूं, तब तक मैं विश्वास नहीं करूंगा। 8 दिन के बाद जब सभी शिष्य घर के भीतर थे तो थॉमस भी उनके साथ था और उनको एक सुअवसर मिला। यीशु उनके बीच में आते हैं और कहते हैं, तुम्हें शांति मिले। और वे थॉमस से कहते हैं, अपनी अंगुली यहाँ रखो, देखो ये मेरे हाथ हैं, अपनी हाथ बढ़ाकर मेरे बगल में डालो और अविश्वासी नहीं बल्कि विश्वासी बनो। तब संत थॉमस ने उत्तर दिया, मेरे प्रभु, मेरे ईश्वर। आज चांदा धर्म प्रांत अपने धर्म प्रांत के संरक्षक संत संत थॉमस का त्योहार मना रही है।
हम सभी इस धर्म प्रांत के रहने वाले और जो भी मिशनरी यहाँ आकर इस धर्म प्रांत में काम किए हैं और कर रहे हैं, उनके लिए विशेष रूप से ईश्वर को धन्यवाद दें और संत थॉमस की मध्यस्थता द्वारा प्रार्थना करें ताकि बहुत से बहुत जन अपना जीवन सुसमाचार के प्रचार के लिए अर्पित करें और संत थॉमस से आशीष मांगे कि हम विश्वास में दृढ़ बने रहें, विशेष करके जब हमारे जीवन में दुख, तकलीफ और कठिनाइयाँ आते हैं और हम डगमगाते हैं, उस समय हमारा जीवित प्रभु, हमारा ईश्वर हमारे विश्वास को दृढ़ बनाए रखे।